अलो गाइस ओपोए 53 में एक नया software update आया है हमें चलना है settings पर यहां पर आपर software update इस पर हमें क्लिक करना है यहां पर आप देख सकते हैं guys यहां पर आपर आपर आपडेट अवैलिबल जो की 1.09 GB का है और version है F90 इसे हम चलते हैं about devices में guys हमें click करना है new version available पे हमें click करना है about this version पे guys यह एक system update है जिसमें आपको March 2023 का Android security patch मिलेगा guys हमें version पे click करना है आप देख सकते हैं अभी जो version है currently F89 है guys हमें चलना है password and security में यहां पर system security पे click करना है जो security अपडेट है वह है पांच जनवरी 2023 का अब हम new version अब वैलिबल पे click करते हैं हमें resume पे click करना है यह download हो रहा है इंगाइस यह अभी थोड़ा टाइम लेगा guys downloading खत्म होने वाली है install now का option आ रहा है इस पर आपको click करना है हमने click कर दिया है verify हो रहा है यह अभी कि यह आप देख सकते हैं restart हो चुका है कि यह अभी कि सेटिंग पे जाना है आपको about phone पे आपको क्लिक करना है यह आप देख सकते हैं up to date आ रहा है कि आपको क्लिक करके दिखा रहे हैं यह आप देख सकते हैं checking for update यह आप देख सकते हैं जो आपका version up to date हो चुका है कि यह आप देख सकते हैं जो security update हो लेटेस्ट हो चुका है पांच मार्च 2023 का तो गाइस इस update में आपको यह देखने को मिलता है कि काइस यहां पर देख सकते हैं Google Play system update भी यहां पर शो हो रहा है जो कि एक फरवरी 2023 का है आप चाहिए तो आप इसको भी अपडेट कर सकते हैं आपको इस पे बस क्लिक कर देना है चाकिंग फॉर अपडेट शो हो रहा है भी आपको गाइस यहां पर देख सकते हैं restart to update शो हो रहा है तो यहां पर हमें restart now पर क्लिक करना है इसको अपडेट करने के लिए यह restart हो चुका है अब हमें चलना है settings पर हमें password and security पर जाना है अब अब हमें यहां पर system security पर जाना है यहां पर आप देख सकते हैं Google पर system update हो चुका है 1 March 2023 का तो guys यह था पूरा वीडियो अपडेट के बारे में तो इसी तरीके के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब केज़े वीडियो पर लाइक केज़े और अपने दोस्तों में शेर केज़े Thanks for watching, thank you